धोरा वाली धरती रो हे लाल आयो रे।
जय SHREE RAM. मैं रंगवानी जयेश पारस अक्षय पात्र यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज हम Ramcharit Manas के अंदर जो Maths छुपा हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। हाँ, श्री तुलसीदास जी ने जो Ramcharit Manas लिखी है उसकी एक चौपाई में कहीं पे Maths है, क्या है वो देखते हैं। वो चौपाई है, नाम चतुर्गेन पंच युग कृत द्वै गुनी बसु भखी, जीव चराचर जगत में तुलसी राम ही देखी। हाँ, इसी चौपाई में ये राज छुपा हुआ है। कैसे और क्या, चलो जानते हैं। Ramcharit Manas में जो पहला वर्ड है नाम, मीन्स हमारा जो नाम है उसके हमको वर्ड्स लेने हैं, अल्फ़ाबेट्स लेने हैं। जैसे कि मेरा नाम जयेश है तो उसमें थ्री वर्ड्स आते हैं तो मैंने थ्री लिए। उसके बाद आता है चतुर्गेन, यानी मल्टीप्लाई बाय फोर। जो थ्री है उसको फोर के साथ मल्टीप्लाई करने से बारह मिलते हैं। बाद में है पंचयुग, युग यानी जोड़ना और जोड़ना यानी प्लस करना, ट्वेल्व प्लस फाइव सेवनटीन। और उसके बाद का वर्ड है कृत द्वै गुनी, यानी कि दो के साथ गुना करना है, मल्टीप्लाई करना है। तो अगर मैं सेवनटीन को टू के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे थर्टी फोर मिलेंगे। और लास्ट वर्ड is बसुभखी, यानी कि डिवाइड बाय एट। हमको ये डिवीज़न कैलकुलेटर में नहीं करना है, लेकिन हम जो नोट में या किसी और भी जगह पर जैसे, अ, छोटे थे तब हम करते थे उसी तरह से करना है। तो हमारा आंसर आता है thirty four divide by eight is equal to four and remainder will be two. Yes, always when you divide और process this type then you always got two. And means Tulsidas ji ने सभी जगह पर, सभी जगह पर SHREE RAM को ही देखा है, सिर्फ SHREE RAM को देखा है। हाँ, और इसी तरह से रिमाइंडर टू सभी में आएंगे। Thank you. जय SHREE RAM.